जर्शी नंबर टैन का साथ में सपोर्ट मिला तैने कि मनीश सही समय पर पहुँच चुके थे जर्शी नंबर एक इस वक्त त्रेड पर क्या चकमा देंगे डिफेंडर को बिल्कुल नहीं जर्शी नंबर पांच और आट ने श्यांदार सामने से आके ब्लॉक किया खाली हाथ नहीं लोट सकते साथ का फुल हाउस बोनस ओन यहां से खाली हाथ लोटे तो बाहर जाना होगा कोशिश यहां पर लेकिन डैस कर दिये जाएंगे पहले एंकल पकड़ में आया जर्शी नंबर चार ने यह काम किया श्यांदार फुटवर्क राइट कोणर से लेप्ट कोणर पे गए और लेप्ट इनने एंकल मेंश जो की टीम के श्यांदार रेडर है क्या काम्याब होंगे जी नहीं क्या जबर्दफ्ट डिपेंड्स यहां पर खेलता हुआ खोकर कबड़ी अकेडमी का एक जुटता का परीचा यहां पर दिखाया है इस बार उमेश को टेकल करने के लिए क्या जबर्दफ्ट जर्ची नंबर त्रेड पर जर्ची नंबर तीन क्या आप पकड़ लिए जाएंगे आसिस कुमार ने एंकल चांदार ग्रिप मना लेकिन आज खोकर कबड़ी अकेडमी लाजबाब यहाँ पर खेलती भी चाहे रेट डिपार्टमेंट की बात करे चाहे डिफेंज की बात करे दोनों ही डिपार्टमेंट शानदार काम कर रहे हैं क्या यहां से उमेश का टेकल कर लिए जाएगा बिलकुल सामू हीग टेकल किया है इस बार खोकर का बड़ी अकेडमी के डिफेंडरों ने फिलाल रेट पर मंदीप तीन का डिफेंज सूपर टेकल ओन तीन या तीन से कम जब खिलाडी कबड़ी के कोड़ पे हो तो सूपर टेकल ओन माना जाता है और टेकल जब करते हैं तो टेकल वाली टीम को दो पोइंट मिलते हैं लेकिन यहाँ पर इस बार मंदीप काम्याब हुए जर्ची नंबर 6 को जाना होगा बाहर ललित दलाल बाहर जाएंगे राइट कोरनर का यहाँ पर ओल आउट देने का सूपर टेकल ओन मंदीप रेट पर कोशिश की हैं और काम्याब हुए जर्ची नंबर 9 को बाहर किया इस बार दीपक बाहर गए हैं क्योंकि एक ही दिशा में दोनों डिफेंडरों को लेकर चले गए थे दो चांस जरूर मिले थे उलाउड देने के क्या मंदीप ने फिर से काम किया है टच पॉइंट यहाँ से मिला है बिल्कूल जर्ची नंबर 3 को बाहर जाना होगा शुभम डूल जाएंगे बाहर इतनी शांदार कोशिस पहले राइट कोणर को चकमा दिया फिर लेट कोणर पे आगे आसानी से टच करके निकल गए शांदार कोशिस फिलाल मंदीप रेट पर राइट कोणर चैन में ед ये वही गल्तिकी हैं लेप्ट कोनर चे दूसरी मरत्बा पॉइंट लेकर गए हैं मन्दीप लेप्ट कोनर से बेलगनल पहले राइट कोनर पिर चकमा दिया फीजर्ची नंबर 4 को शिकर किया असानी से हर्दीप गए बाहर आर बाहर जाएंगे हरदी बाहर गए है और अगर यहां से टेकल किये तो दो पॉइंट मिलेंगे किस तरह से मंदीप कामियाब हुए पहले राइट कोनर पे चकमा दिए जरूर तमाम समर्थक यहां पर सोच रहे होंगे कि पिछले मैचों में क्या रण निदी थी और आज का मैच जिफ और एक कोनर पे हैं ललित यहां से अगर टेकल किये तो दो पॉइंट मिलेंगे क्या यहां से देखने वाली बात यह है कि जब उन्होंने मिड्लैन को हाथ तच किया तब क्या मिड्लैन के उपर से हाथ गया था या बाहर से था लेप्ट कोरनर पे कोशिश यहां से डैस किये साथ का फुल हाउस बॉनस की जरूर कोशिश की और बॉनस क्या मंदीप कामव होगे बिलकुल पाउँ पकड़ लिये लेकिन हाथ नहीं रोक पाए मंदीप के आसानी से पहुचे मिड्लैन तक दो पॉइंट मिले है जर्ची नमबर छे ओर जर्ची नमबर साथ जर्शी नमबर नो जर्शी नमबर छे को बाहर जाना होगा रस्वीन और राहूल